नमस्कार, आज हम आपके समक्ष फिर से आ चुके हैं और प्रोग्राम जैसा कि आप जानते हैं ऐसा कैसे हुआ, और सिंहासन हिल उठे राजवंशों ने भ्रिकुटी तानी थी, बूढ़े भारत में भी आई फिर से नई जवानी थी, गुमी हुई आजादी की कीमत सबने पहचानी थी, दूर फिरंगी को करने की सबने मन में ठानी थी, चमक उठी सन सत्तावन में वो तलवार पुरानी थी, बुल, बुंदेले बु, बुंदेले हर बोलों से हमने सुनी कहानी थी, खूब लड़ी मर्दानी वह तो झांसी वाली रानी थी। सुभद्रा कुमारी चौहान की ये कविता जब रूप लेती है, कागज़ों में गढ़ी जाती है, तो झांसी की जो धूल है वो माथे पर रखकर वीरांगना झांसी की रानी की कहानी कुछ यूं हमारे सामने आती है। लेकिन ये कहानी का किस्सा जो है वो यहाँ से आगे बढ़ता है और रेहान फ़ज़ल जी की ज़ुबान से भी आज हम सुनेंगे कि आखिर ऐसा कैसे हुआ, कैसे तेईस साल की झांसी की रानी वीरांगना बनी, कैसे वो भारत को आज़ाद करने की एक मुहिम जो पहली स्वतंत्रता की लड़ाई है वो उन्होंने लड़ी। तो आइए जानते हैं रेहान फ़ज़ल जी से। रेहान जी, रानी लक्ष्मीबाई की वैसे तो सबको ही जानते हैं वीरांगना थी, लेकिन आरंभिक जीवन के बारे में ज़्यादा लोगों को नहीं पता है, वो बताइए।
देखिए, उनका शुरू का नाम मणिकर्णिका था और मनु के नाम से भी उनको पुकारा जाता था। और लक्ष्मीबाई का नाम उनका पड़ा जब उन्होंने झांसी के राजा गंगाधर राव से शादी की 1842 में, तब उनका नाम यहाँ का पड़ा। बनारस में इनका जन्म हुआ था रानी लक्ष्मीबाई का, और उनके पिता का नाम मोरोपंत तांबे था और इनकी माँ भागीरथी देवी इनकी माँ का नाम था, लेकिन बहुत छोटी उम्र में आ, उनका निधन हो गया था और माँ का उन्हें प्यार नहीं मिला, तो उनका सारा जीवन जिसे कहते हैं बालकों के साथ बीता और वहीं उन्होंने सीखा कि किस तरह घुड़सवारी की जाती है, किस तरह तलवार चलाई जाती है। 1842 में गंगाधर राव जो कि झांसी के राजा थे, उनकी पहली पत्नी का निधन हो गया और उसके बाद उन्होंने दूसरी शादी की यंग ब्राह्मण गर्ल जो कि बनारस की थी, इनसे इनकी दूसरी शादी हुई। उस समय इनकी उम्र थी मात्र पंद्रह साल। और इस शादी का अनयूजुअल एलिमेंट ये था कि रानी लक्ष्मीबाई के पिता अपनी बेटी के साथ उनके मायके में आए और पूरे थ्रू आउट उनके साथ रहे, आ, आ, उनके उनके ससुराल में थ्रू आउट रहे।
उनके ससुराल में मतलब हाँ।
तो ये थोड़ा बड़ा अनयूजुअल वो था। दस साल तक जिसे कहते हैं रानी, झांसी की रानी वो रहीं और गंगाधर राव की डेथ हुई है अठारह सौ तिरपन में। तो 10 साल रानी के रूप में उन्होंने राज किया।
रेहान जी, जो उनके पति थे गंगाधर राव, उनके बारे में लोग काफ़ी कम जानते हैं, उनके बारे में बताइए, उनका व्यक्तित्व कैसा था, वो किस तरह के थे?
देखिए, बहुत ही जिसे कहते हैं अंग्रेजी में एक लफ्ज़ है इडियोसिंक्रेसी, उनमें कई बड़ी अनयूजुअल चीज़ थी। औरतों की तरह कपड़े पहनते थे, ये एक ख़ास बात थी। और विष्णु विष्णु भट्ट गोडसे उनके समकालीन हैं, उन्होंने अपने मेमोइर्स में लिखा है कि वो अक्सर औरतों की तरह बिहेव करते थे, अपनी छत के ऊपर चले जाते थे और फिर जब वो नी सारे कपड़े उतार देते थे पुरुषों वाले और औरतों के जरी की चोली और साड़ी पहन के नीचे आ जाते थे और उनके हाथ में कंगन होते थे, मोतियों का हार होता था, यहाँ तक कि पाजेब भी पहनते थे।
अच्छा।
तो ये ख़ास बात थी। अठारह में वो अपनी डेथ बेड पर लेटे हुए थे और लक्ष्मीबाई को ये लग रहा था कि वो बहुत कम उम्र में विधवा हो जाएंगी। तो उन्होंने तय किया कि एक व्यक्ति को, उनके कोई बच्चा नहीं था, दोनों के कोई भी बच्चा नहीं था, तो उन्होंने तय किया कि पाँच वर्ष के दामोदर राव को वो गोद लेंगे। तो उन्होंने
वो उन्हीं के परिवार से थे जो उनका बेटा जो उन्होंने गोद लिया था?
नहीं नहीं परिवार से नहीं थे, उन्होंने उनको गोद लिया। और दो अंग्रेज़ अफसर जो मेजर एलिस थे, ब्रिटिश पॉलिटिकल एजेंट, और कैप्टन मार्टिन, उन दोनों को उन्होंने ख़ास तौर से बुलाया अपनी डेथ बेड पर थे और ताकि वो एडॉप्शन सेरेमनी को देख सकें कि वाकई इनको एडॉप्ट किया गया है दामोदर राव को, क्योंकि उनकी संतान नहीं थी। और जब उनकी मृत्यु हुई है तो मेजर जॉन मालकम थे, उन्होंने रिपोर्ट भेजी अब गवर्नर जनरल को कि महारानी का बहुत सम्मान है झांसी में और उनको झांसी पर राज करने की अनुमति एक तरह से दी जा सकती है। आ, आ, लेकिन तो ये किस्सा है गंगाधर राव के बारे में।
राव का। अच्छा, हम यहाँ पर कुछ तस्वीरों के ज़रिए रानी लक्ष्मीबाई को दिखाने का प्रयास तो कर ही रहे हैं ऐसा कैसे हुआ में, लेकिन वो उनका आप अगर विश्लेषण करें कि वो किस तरह से वो दिखती थी, तो क्या कहीं इसका अकाउंट है?
देखिए, जब वो उनके पति की मृत्यु हुई तो वो अपने मिड ट्वेंटीज़ में थी, उनकी आयु थी, और जो रिस्ट्रिक्शन होते हैं विधवा हो जाने के बाद उसका उन्होंने पालन नहीं किया था। हिंदू ब्राह्मण विडो के जो रिस्ट्रिक्शन होते हैं उसका कोई पालन नहीं किया था। हाँ, उन्होंने सफ़ेद साड़ी ज़रूर पहननी शुरू कर दी थी, लेकिन आभूषणों को पहनना बंद नहीं किया था। मोतियों का हार वो पहनती थी और ता उम्र पहनने लगी। उन्होंने अपने सर के बाल नहीं मुडाए थे, जैसे कि विधवाओं में प्रथा थी कि उस ज़माने में कि जैसे ही उनका पति मरता था वो अपने बाल मुड़ा देती थी, लेकिन इसको इसके बदले में वो हर महीने पूजा किया करती थी कि वो उन्होंने अपने बाल नहीं मुंडाए। और पब्लिक में उनके लोग उनको देखते थे, लेकिन अंग्रेज़ों के सामने वो हमेशा पर्दे में रहती थी। उनका एक अकाउंट मिलता है जॉन लैंग, जो उनके वकील होते थे, उन्होंने, देखिए ये एक किताब उन्होंने लिखी है the court of the Rani of Jhansi, जिसमें उन्होंने वर्णन किया है हुआ ये कि रानी उनसे बातचीत कर रही थी, सामने पर्दा लगा हुआ था और जो उनके बेटे थे दामोदर राव, उन्होंने गलती से वो पर्दा हटा दिया। और तब जॉन लैंग जॉन लैंग ने उनको पहली बार आँखों से देखा और उसका उन्होंने वर्णन किया है कि मिडिल मतलब उनका जिसे कहते हैं दरमियाना कटकाथी थी और चेहरा उनका बिल्कुल गोल था और ज़रूर बहुत हसीन रही होंगी जब वो बहुत कम उम्र की थी, हालाँकि उस समय भी उनकी उम्र बहुत ज़्यादा नहीं थी। इनका चेहरा गोल होने के साथ साथ उनकी आँखें बहुत अच्छी थी, नोज़ जो उनकी नाक थी बहुत डेलिकेट थी, बहुत ज़्यादा गोरी नहीं थी, काली भी नहीं थी, मतलब गेहुआ रंग उनका रहा होगा और कोई आभूषण उनके पास नहीं था सिवाय कान में उन्होंने सोने की बाली पहन रखी थी और बहुत पतला जिसे कहते हैं सफ़ेद मलमल की ड्रेस में थी।
सावला हम्म गेहूँ।
तो ये वर्णन मिलता है जॉन लैंग से जिन्होंने उनको देखा था।
बिल्कुल, और उनके व्यक्तित्व के बारे में हम बात कर ली, उनके पति के बारे में बात कर ली, लेकिन अब हम उसके बारे में बात करते हैं जब झांसी को अंग्रेज़ों ने अपने कब्जे में करने की कोशिश की और वो जो प्रयास था वो डलहौजी, लॉर्ड डलहौजी से शुरू हुआ, वो क्या था?
देखिए, लॉर्ड डलहौजी सबसे यंग गवर्नर जनरल थे, 36 की उनकी आयु थी, सिर्फ 36 साल के थे। उन्होंने डॉक्ट्रिन ऑफ लैप्स इंट्रोड्यूस किया था और उसका मतलब ये था कि जो भारतीय राजा किसी को एडॉप्ट करते हैं, उनका कोई वारिस नहीं है, उसको वो लोग ब्रिटिश राज में मिला देंगे। रानी ने अपील की थी कि क्योंकि उन्होंने दामोदर राव को गोद लिया था कि उनको न किया जाए, लेकिन उनकी अपील इन्होंने खारिज कर दी। और जब दामोदर के एडॉप्शन को एक तरह से अवैध घोषित किया तो उन्होंने महारानी लक्ष्मीबाई से कहा कि वो अपना जो महल है फोर्ट में, जो झांसी के किले में अपना महल है, उसको खाली कर दें। उन्होंने झांसी के बाहर एक तीन मंजिली इमारत, एक हवेली थी, वहाँ पर उन्होंने रानी को भेजा। उनके लिए एक पेंशन नियुक्त कर दी गई। और इससे पहले भी ये पहला मौका नहीं था कि झांसी को उन्होंने एनेक्स किया था। Lord Dalhousie, Punjab, Sikkim, Lower Burma, Udaipur, Awadh, ये सब राज्य अंग्रेज़ों ने इसी तरह अपने उसमें मिलाए थे। फिर रानी ने, जैसा कि हमने बताया अभी थोड़ी देर पहले, जॉन लैंग की सेवाएँ ली। ये एक बहुत मशहूर वकील थे, ऑस्ट्रेलियन थे और मेरठ से एक अखबार निकालते थे और इनकी प्रसिद्धि थी कि अंग्रेज़ों के ख़िलाफ़ जितने भी मुकदमे लड़े जाते थे उनमें ये उनके ख़िलाफ़ लड़ते थे। जून अठारह सौ चौवन में जॉन लैंग की मदद से इन्होंने एक अपील भेजी है लॉर्ड डलहौजी को, जिसमें उन्होंने जिक्र किया है 1804, 1817 और 1831 में जो ट्रीटीज साइन हुई थी उसके हिसाब से रामचंद्र राव और उनके जो वारिस हैं उनको झांसी पर राज करने का पूरा अधिकार था, ये उन्होंने अपनी अपील में कहा। लेकिन डलहौजी, लॉर्ड डलहौजी ने उस अपील को पूरी तरह से खारिज कर दिया और मई अठारह सौ चौवन में झांसी को ब्रिटिश राज में मिला दिया गया और नए सुपरिंटेंडेंट वहाँ पर नियुक्त किए गए। अलेक्जेंडर स्कीन आ, उनका नाम था। और रा, उनको, रानी को हमने जैसा कि आपको बताया कि उनको उनको महल से हटाकर वहाँ पर एक हवेली में रख दिया गया।
झांसी की रानी फिर कहाँ गई? उनको वहाँ से अच्छा महल
और रानी ने जो उनको पेंशन दी जा रही थी वो रिफ्यूज़ कर दी। उन्होंने कहा कि हम नहीं लेंगे उस पेंशन को। और उन्होंने एक समय ये भी मन बनाया कि वो अपने मायके लौट जाएंगी वाराणसी, जहाँ से वो आई थीं। तब लॉर्ड डलहौजी ने लॉर्ड हैमिल्टन को भेजा है उनसे मिलने, क्योंकि उन्हें लगा कि इसके बहुत राजनीतिक नुकसान होगा अगर रानी झांसी छोड़ देती हैं। तो एक पूरा दरबार लगाया गया जिसमें सारे दरबारी मौजूद थे। लॉर्ड हैमिल्टन आए और उन्होंने रानी को मनाया कि आपका हम लोग ख्याल रखेंगे, आ, मतलब आपका राजपाट तो नहीं वापस करेंगे लेकिन आपका सम्मान किया जाएगा, आप वापस बनारस ना जाएं। और यही वो समय था कि रानी ने अपनी वो पुरानी आदतें फिर से शुरू की, हॉर्स राइडिंग की, घुड़सवारी की, फिजिकल एक्सरसाइज की और और पुरुषों के कपड़े पहनती थीं और उनके एक साफा बांधती थीं, उनके जो लंबे लंबे बाल थे उसको उसके अंदर वो कवर करती थी।
मतलब वहाँ भी अपनी तैयारी करती रही। हम्म, बिल्कुल। तो रेहान जी, अब यहाँ पर हम थोड़ी सी कुछ टिप्पणियाँ भी ले लेते हैं क्योंकि हमें हमारे जो दर्शक हैं वो हमें टिप्पणी भी दे रहे हैं। तो परमवीर रावत कह रहे हैं कि खूब लड़ी मर्दानी वो तो झांसी वाली रानी थी। ये कहानी मैंने फाइव क्लास में, कक्षा पाँच में पढ़ी थी और लेकिन आज बीबीसी के ऐसा कैसे हुआ प्रोग्राम में विस्तार पूर्वक जानकारी मिली, सुनकर मैं लाभान्वित हुआ हूँ। आप दोनों का निश्चित तौर पर निश्चित तौर पर बधाई के पात्र हैं। अखिलेश अली जिन्ना लिखते हैं कि अंबेडकर परिवार और फूलों के बीच मतभेदों की विवेचना, फूले के बीच, अच्छा अच्छा, फूले के बीच मतभेदों की विवेचना कब करेंगे, अनुरोध है।
देखिए, अंबेडकर पर तो हो चुकी है, लेकिन ये जो आपने एंगल बताया फूले और अंबेडकर के बीच जो मतभेद थे, इस पे देखेंगे, देखिए ज़रूर हमारे जहन में है और मौका मिलेगा तो ज़रूर इस पर बात होगी।
बिल्कुल, और आप टिप्पणी देते रहिए, हम बीच में उसको ज़रूर शामिल करेंगे। तो अब अठारह सौ सत्तावन की बात करते हैं, जब वो विद्रोह हुआ था जिसमें, तो वो जो मंगल पांडे वाला विद्रोह है वो कैसे झांसी तक पहुंचा?
देखिए, मई अठारह सौ सत्तावन में ये विद्रोह शुरू हुआ मेरठ में और जल्दी ही उत्तर भारत के जितने भी नगर थे वहाँ तक ये पहुँचना शुरू हो गया और 5 जून अठारह सौ सत्तावन को ये झांसी पहुँचा और ट्वेल्थ नेटिव इन्फेंट्री के जो सैनिक थे वो वहाँ पहुँच गए और वहाँ जेल पे उन्होंने सबसे पहले हमला बोला और जेल में जितने कैदी थे उन सबको उन्होंने रिहा करवा दिया। और जो ब्रिटिश पॉपुलेशन थी झांसी में, जितने भी ब्रिटिश मूल के लोग रह रहे थे वो सब डर कर किले के अंदर उन्होंने शरण ली। वो फ़ौरन किले के अंदर पहुंच गए और किले में उन्होंने शरण मांगी और तीन दिन के अंदर जितने भी ब्रिटिश पुरुष, महिलाएं और बच्चे थे उनको जोखन बाग एक एरिया है वहाँ पे उन्होंने सरेंडर किया और उन सबको मार डाला गया। जो विद्रोही सैनिक थे किसी को भी बख्शा नहीं गया।
उन सबने उनको मार डाला।
और इसके बाद जो जितने विद्रोही थे वो दिल्ली के लिए रवाना हो गए। लेकिन दिल्ली रवाना होने से पहले उन्होंने ऐलान किया कि लोग खुदा के हैं, देश बादशाह का है और राज रानी का है। ये ऐलान करके वो दिल्ली के लिए रवाना हो गए। और हालांकि ब्रिटिश इतिहासकार ये दावा करते हैं कि ये जो हत्याएं हुई थी, ये जो ब्रिटिश लोग मारे गए थे किले में, इसमें रानी का हाथ था, लेकिन इसके कोई आधिकारिक दस्तावेज इसके समर्थन में नहीं मिलते। इस बात के कोई सबूत नहीं है कि रानी ने, रानी लक्ष्मीबाई ने आदेश दिया था उन लोगों को मारने का।
जेलर्स में। ठीक है सर। इसके बाद रानी लक्ष्मीबाई ने किस तरह से जो झांसी का शासन है वो वापस लिया, क्योंकि अब विद्रोह हो चुका है और उन्होंने अंग्रेज़ों को भी हरा दिया और वो आगे बढ़ गए थे, तो
देखिए, ये लोग तो दिल्ली के लिए रवाना हो गए जो विद्रोही सैनिक हैं, और रानी ने जो कि हवेली में रह रही थी वो वापस उस महल में गई, किले में जहां वो रहा करती थी, और जो राज पाट के जो तरीके होते हैं वो सब रिज्यूम किए। फिर हथियार बनाए जाने लगे वहाँ पर तरह तरह के जो पहले बंद हो गए थे। एक टकसाल भी खोली गई जहाँ सिक्के ढाले गए, गरीबों को खाना और कपड़े बांटे गए। और इस पॉइंट पर उन्होंने वो योद्धाओं वाली जो ड्रेस है वो पहनना शुरू कर दी और अपने बालों को बड़े से बन में बांधने लगी। और अट्ठारह सौ अट्ठावन में उन्होंने अपने आप को की शुरुआत में उन्होंने अपने आप को अंग्रेज़ों से लड़ाई के लिए तैयार करना शुरू कर दिया, क्योंकि अंग्रेज़ों ने घोषणा की थी कि अगर वो झांसी पर कभी कब्जा करते हैं तो वो जो अंग्रेज़ मारे गए थे उनके लिए वो रानी को फांसी पर चढ़ा देंगे। तो रानी अपने आप को जी जी तो रानी ने अपने आप को तैयार करना शुरू कर दिया।
क्योंकि वो मानते थे कि रानी ने करवाया है।
पूरे जिसे कहते हैं किले में सब रसद आने लगी, आटा, चावल, घी, चीनी, ये सबसे जमा करने लगा। और सबसे दिलचस्प बात ये थी कि रानी ने पूरे शहर में, पूरे झांसी शहर में और किले के आसपास हर पेड़ को कटवा दिया। उसके पीछे मंशा ये थी कि बहुत तेज़ गर्मी में अंग्रेज़ों को कहीं साए का वो न मिल सके और उनको और परेशानी हो लड़ने में, क्योंकि तब तक गर्मी आ चुकी थी, टेम्परेचर बहुत बढ़ चुका था, एक भी पेड़ नहीं था पूरे झांसी में और किले के आसपास।
लड़ने। बिल्कुल। और रेहान जी उसके बारे में भी जिक्र करेंगे जो उन्होंने अपनी एक महिला सेना भी तैयार की थी। तो
नहीं, उसके बारे में हमें बहुत ज़्यादा जानकारी नहीं है महिला सेना के बारे में, लेकिन हाँ, जब अंग्रेज़ों ने हमला किया, फिर इसके बाद जनरल ह्यूज रोस को इंचार्ज बनाया गया वहाँ पर हमला करने के लिए, उनके ऊपर जो कैंपेन करने के लिए, उन्होंने झांसी में पहुंचकर बिल्कुल किले के चारों तरफ खाइयाँ खोद दी ताकि कोई वहाँ से बच के निकल ना सके। और सिंधिया और रानी ऑफ ओरछा, जो ओरछा की रानी थी, उन्होंने अंग्रेज़ों का साथ देने का फैसला किया। तमाम उनको रसद पहुंचाई गई, उनको लकड़ियाँ भेजी और तमाम सब्जियां भेजी गई उनके सैनिकों के लिए। और जब अंग्रेज़ों ने हमला किया है झांसी के किले पर, तो दूर से देखा जा सकता था कि किले की प्राचीर पर झांसी की रानी अपने घोड़े से इंस्ट्रक्ट कर रही हैं, पूरा मुआयना कर रही हैं और अपने सैनिकों का मनोबल बढ़ा रही हैं। लेकिन कोई मुकाबला नहीं था, वो बहुत ज़्यादा संख्या में थे, बहुत ज़्यादा ट्रेन थे। जल्दी ही झांसी की सारी तोपें और बंदूकें शांत हो गईं। तात्या टोपे वहाँ पहुँचे, उससे थोड़ी उम्मीद बंधी कि शायद मुकाबला हो पाएगा बराबरी का, लेकिन तात्या टोपे की सेना को बेतवा नदी के किनारे हार का सामना करना पड़ा। और फिर ब्रिटिश सैनिकों ने झांसी के की दीवार को, वॉल सिटी थी झांसी, दीवार को फलांग लिया अठारह सौ अट्ठावन में। और झांसी के लोगों ने, सैनिकों ने अपनी तरफ से पूरी कोशिश की उनको रोकने की, लेकिन उसका कोई फ़ायदा नहीं हुआ। रानी अपने मेल अटायर में, अपने पुरुषों के वस्त्र में, तलवार अपने हाथ में, वहाँ से लगातार एक तरह से ऑब्जर्व कर रही थी, देख रही थी। झांसी की दीवार जैसे ही ब्रीच हुई, तमाम अंग्रेजी सैनिक पूरे शहर में घुस गए और door to door, hand to hand fight हुई है लोगों में। लोग उसका प्रतिरोध कर रहे थे। और चूँकि झांसी का किला अगर आप गए हो तो वहाँ बहुत ऊंचाई पर है और रानी वहाँ से देख रही थी पूरा जो बर्बादी हो रही थी पूरे शहर के, पूरे शहर में एक तरह से आग लगी हुई थी, वो दृश्य वहाँ से देख रही थी। और फिर उन्होंने तय किया कि उनके लिए ठीक नहीं होगा कि वो उस किले में अब रहें। रात के अंधेरे में करीब आधी रात को उन्होंने अपने सैनिकों को जमा किया है, कुछ जो उनके विश्वस्त सैनिक थे, और वो किले के कोर्टयार्ड में जमा हुए हैं और फिर घोड़े पर सवार होकर वो उन्होंने उस किले को छोड़ा है। और यहाँ पर यहाँ पर इसी जगह पर रानी के लेजेंड लेजेंड जो है रानी का जो उनके बारे में किंवदंतियाँ हैं, वो पैदा हुई हैं। अगले कुछ हफ्तों तक उन्होंने पूरा समय सड़कों पे बिताया है जहाँ गर्मी इतनी ज़बरदस्त थी कि लोग कहते हैं कि हाथियों के आँखों से आँसू बह रहे थे। अंत में रानी कालपी पहुँची हैं और वहाँ पर तात्या टोपे के सैनिक और नाना साहब के बेटे नाना साहब के नेफ्यू राव साहब वहाँ मौजूद थे। उन लोगों ने कड़ा मुकाबला किया, लेकिन अंग्रेज़ों की जीत हुई। विष्णु भट्ट गोडसे उनके समकालीन थे, उन्होंने अपना मेमोयर्स लिखा है और ये शायद आखिरी ऑथेंटिकेटेड अकाउंट है महारानी लक्ष्मीबाई का। वो लिखते हैं कि उन्होंने कालपी की सड़क पर रानी को देखा था और वो पठान पुरुषों के कपड़े पहने हुई थीं, बहुत ज़्यादा थकी हुई थी, पूरा उनका जिस्म धूल से भरा हुआ था, बहुत टेंस दिखाई दे रही थी। लेकिन इस बीच रानी ने एक बहुत ही अनएक्सपेक्टेड मूव किया। उन्होंने ग्वालियर के किले पर हमला कर दिया और ग्वालियर के जो सिंधिया थे, महाराजा सिंधिया, उन्होंने भागकर आगरा में शरण ली, लेकिन उनके जो सैनिक थे, जो उनकी सेना थी, वो महारानी से आके मिली।
बिल्कुल, और हम यहाँ पर अपने तस्वीरों के ज़रिए एक जो सबसे ज़्यादा प्रतीक अगर हम मानते हैं झांसी की रानी की वीरांगना की जो गाथा है, उसमें एक ये देखिए, ये वही तस्वीर है जिसमें वो अपने पुत्र को लेकर जो है अपने यहाँ पर ऐसे बाँध लेती हैं और फिर पूरा युद्ध करती हैं। वो भी अपने आप में एक बहुत बड़ी साहसी जिसे कह सकते हैं गाथा है, जिसको हर जगह पे अगर रानी झांसी की रानी की बात होती है तो वहाँ पर उसको प्रतीकात्मक रूप पे दिखाया जाता है। रेहान जी, अगर हम बात करें उस युद्ध की जिसमें वो वीर गति को प्राप्त हुई, वो युद्ध कैसा था?
देखिए, ह्यूज रोज जो अंग्रेज़ जनरल थे वो अपनी एट्थ हुसर सेना लेकर वहाँ पहुँचे हैं ग्वालियर में, और एक कोटा की सराय है, वहाँ इनका मुकाबला हुआ है रानी से। और कैप्टन रॉड्रिक ब्रिक्स ने तय किया कि वो आगे बढ़ेंगे और रानी पर हमला करने की कोशिश करेंगे, लेकिन उनके जो बॉडीगार्ड्स थे, जो उनके चारों तरफ अंगरक्षक थे, वो जैसे ही वो ऐसा प्रयास करते वो उसको रोक देते थे। रानी के सैनिक लड़ाई के मैदान से भागे नहीं, लेकिन धीरे धीरे उनकी संख्या कम होती चली गई। वैसे भी उनकी संख्या पहले से ही बहुत कम थी। हेनरी सिल्वेस्टर एक बहुत मशहूर इतिहासकार हुए हैं, उन्होंने एक किताब लिखी है रिकलेक्शंस in campaign in Malwa and central India. उसमें उन्होंने जिक्र किया है, पूरा वो आंखों देखा हाल बताते हैं कि रानी एकदम से चिल्लाई और उन्होंने कहा कि अपने सैनिकों को अपने पीछे आने के लिए कहा और अंग्रेज़ों ने देखा कि बिल्कुल वो गायब हो गई हैं, वो दिखाई नहीं दे रही, उनकी समझ में नहीं आया कि कहाँ। तभी रॉड्रिक को दूर जाती हुई रानी दिखाई दी और उन्होंने अपने सैनिकों को चिल्लाकर आदेश दिया है, that's the Rani of Jhansi, catch her. ये उनका आदेश था और तभी रानी ने महसूस किया है कि उनके बाएं, उनके सीने में बाएं तरफ उनको एक थोड़ी सी चोट जैसी चीज़, जैसे किसी सांप ने उनको डस लिया। हुआ ये कि एक अंग्रेज़ ने पीछे से उनके ऊपर अपनी संगीन से वार किया और वो संगीन उनके पेट में बाईं तरफ, सीने में बाईं तरफ लगा। हालांकि चोट बहुत ज़्यादा नहीं थी, लेकिन उसमें से बहुत ज़्यादा खून निकल रहा था उस चोट से। और तभी और रानी घोड़े पर दौड़ती चली जा रही थी, सामने एक थोड़ा सा झरना आया। उन्होंने सोचा कि उनका घोड़ा झरने को क्रॉस कर लेगा, लेकिन वो बिल्कुल वहीं पे जाकर रुक गया। उन्होंने एड़ लगाई और घोड़ा इतनी तेज़ी से रुका कि रानी उछल कर करीब करीब उसकी गर्दन पर जाके गिरी। और इस बीच और भी वर्णन मिलते हैं उनके अंतिम क्षणों के। एंटोनिया फ्रेज़र एक बहुत मशहूर अंग्रेज़ इतिहासकार हुए हैं, उन्होंने भी एक बड़ी ज़बरदस्त किताब लिखी है, द वॉरियर क्वीन। और वहाँ पर उन्होंने वो लिखते हैं कि एक अंग्रेज़ रानी के घोड़े के बगल में पहुंच चुका था और उसने रानी पर अपनी तलवार से वार किया और ये वार उनके सिर के बीचों बीच किया गया। एक तरह से उनकी आंख पूरी तरह से मुंद गई, उनको आंख से दिखाई देना बंद हो गया। वो ज़मीन पे गिरी, तलवार उनके हाथ से छूट गई। वहाँ उनका एक अंगरक्षक था, उन्होंने उनको अपनी गोद में उठाया और वहीं पास में एक मंदिर था, उसके अंदर वो लेकर गए। मंदिर में इनके दो तीन अंगरक्षक इनके साथ थे। वहाँ मंदिर का पुजारी था, उन्होंने गंगा जल इनको पीने को दिया है, इनको इनके मुंह में डाला है, क्योंकि अंतिम घड़ी थी उनकी। बाहर गोलियां चल रही थीं और रानी ने अपने गले की तरफ इशारा करते हुए कहा कि उनके गले में एक मोती का बहुत बेशकीमती हार था कि इसे दामोदर के लिए, जो उनका बेटा था, उसके लिए उनका हाथ अपने गले तक पहुंचा है, लेकिन तभी उन्होंने अपनी अंतिम सांस ली है। उन्होंने ज़रूर अपनी मौत से पहले अपने लोगों को आदेश दिया था कि उनकी लाश, उनके उनका जो मृत शरीर है वो अंग्रेज़ों के हाथ नहीं पड़ना चाहिए। तो वहाँ पर आनन फानन में बाहर गोलियां चल रही हैं और आनन फानन में कुछ लकड़ियों को जमा कर कर उनकी चिता को वहीं आग लगाई गई है। और जब अंग्रेज़ घुसे हैं करीब आधे एक घंटे के बाद, तो वहाँ हर व्यक्ति मृत पड़ा हुआ था, कोई भी व्यक्ति जीवित नहीं था। एक लाश के जलाए जाने के अवशेष थे, लाश पूरी तरह से जल चुकी थी, लेकिन ये था कि यहाँ पर आ, किसी को जलाया गया है। तो इस तरह से अंत हुआ, लेकिन आ, भारत के लोगों के दिलों में आ, रानी आ, कभी नहीं मरी, आज भी वो जीवित हैं। एक तरह से शुरुआत थी, एक बहुत बड़ा जिसे कहते हैं बहादुरी की मिसाल उन्होंने कायम की। इसके बाद ग्वालियर में ग्वालियर के महाराजा सिंधिया ने इसको सेलिब्रेट किया और जितने अंग्रेज़ इस युद्ध में शामिल थे उनको दावत पर बुलाया। तात्या टोपे एक साल तक और जीवित रहे, लेकिन बाद में पकड़े गए और उनको भी फांसी दे दी गई।
और Aisa Kaise Hua का आज का जो संस्करण है हम आज यहीं पर ख़त्म करते हैं। और एक छोटी सी पंक्ति है जो सुभद्रा कुमारी चौहान जी की कविता से है, जो आज आपने विश्लेषण सुना अंतिम क्षणों का, उसी से है। तो भी रानी मार काट कर चलती बनी सैन्य के पार, किंतु सामने नाला आया था वह संकट विषम अपार। घोड़ा अड़ा नया घोड़ा था, इतने में आ गए सवार। रानी एक शत्रु बहुतेरे होने लगे वार पर वार। घायल होकर गिरी सिंघनी उसे वीर गति पानी थी। बुंदेले हर बोलों के मुंह से हमने सुनी कहानी थी। खूब लड़ी मर्दानी वो तो झांसी वाली रानी थी। धन्यवाद।